क्या आपको पता है, कई बार जब हम लोग Instagram पर हमारे पुराने फ़ोटोज़ को Delete कर रहे होते हैं तो कई बार जोश जोश में आकर हम लोग कंटिन्यू Delete करते ही जाते हैं और इसी जोश में हम लोग हमारे जो अच्छे वाले फ़ोटोज़ होते हैं पुराने वाले, उन फ़ोटोज़ को, उन वीडियोज़ को भी Delete कर देते हैं जो कि हमारे मेमोरी कार्ड में भी नहीं होते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इसी बारे में कि आप लोग कैसे Instagram पर Delete किए गए फ़ोटोज़ या फिर वीडियोज़ को आसानी से एक सेकेंड में ही रिकवर कर सकते हैं ऑफिशियली तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को और जानते हैं कि कैसे आप लोग Instagram पर Delete किए हुए फ़ोटोज़ और वीडियोस को रिकवर कर सकते हैं आसानी से। दोस्तों, Instagram पर अपने किसी भी Delete किए गए फ़ोटोज़ को दोबारा से Restore करने के लिए सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर से Instagram को लेटेस्ट वर्जन पर अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद जब आप उसे ओपन करेंगे तो नीचे राइट कॉर्नर पर आपको अपना प्रोफाइल सेक्शन दिया हुआ होगा। आप लोग यहाँ पर जो भी फ़ोटो या फिर वीडियो को Delete करते हैं, जैसे कि मैं इस फ़ोटो को अभी यहाँ पर Delete करता हूँ। Delete करने के बाद में अगर आप लोग इस फ़ोटो को या फिर पहले से किसी भी एक महीने के अंदर अंदर Delete किए गए फ़ोटो को दोबारा से Restore करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोग अपने प्रोफाइल सेक्शन में ऊपर ये जो थ्री लाइंस का आइकन दिया हुआ है इसके ऊपर टैप करेंगे। दोस्तों, इसके अंदर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिया हुआ होगा। सेटिंग्स के ऑप्शन पर टैप करके आपको नीचे से चौथे नंबर पर अकाउंट का ऑप्शन दिया हुआ होगा। सेटिंग्स के अंदर आपको अकाउंट का ऑप्शन ओपन करना होगा। यहाँ पर नीचे से फर्स्ट नंबर पर रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, रिसेंटली डिलीटेड के ऑप्शन पर हम लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमने पिछले 30 दिनों के अंदर अंदर जो भी फ़ोटो या फिर वीडियो या फिर रील को Delete किया हुआ होगा वो यहाँ पर आ जाएंगे। दोस्तों, किसी भी रील या फिर वीडियो को दोबारा से Restore करने के लिए आपको उस फ़ोटो या फिर वीडियो को ओपन करना होगा। यहाँ पर आपको थ्री डॉट का आइकन दिया हुआ होगा, उस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको Delete और Restore का ऑप्शन मिल जाएगा। किसी भी फ़ोटो को परमानेंटली Delete करने के लिए Delete के ऑप्शन पर आपको टैप करना होगा और अगर आप लोग उस फ़ोटो को दोबारा से Restore करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर Restore पर टैप करना होगा। जैसे ही आप लोग Restore पर टैप करके उसे कंफर्म करते हैं तो आपका जो भी फ़ोटो होगा वो Restore हो जाएगा। आप लोग उस फ़ोटो या फिर वीडियो को दोबारा से अपने प्रोफाइल में जाकर देख सकते हैं, उसे कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप लोग किसी भी फ़ोटो या फिर वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, Delete करने के बाद भी Restore कर सकते हैं।
सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो Like share comment ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को Subscribe किए बिना मत जाइएगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।